दोस्तों, अगर आप 2024 में Bihar Board से मैट्रिक पास किए हैं तो आपको जो है दस हजार रुपये और किसी किसी छात्र को जो है आठ हजार रुपये के लिए जो है ऑनलाइन आवेदन शुरू हो गया है। बालक बालिका दोनों को यहाँ पे जो है मुख्यमंत्री प्रोत्साहन योजना के तहत जो है पैसे मिलते हैं। किसी को फर्स्ट डिवीजन पे मिलते हैं, किसी को सेकंड डिवीजन पे मिलते हैं। और अगर आपको जानना है किसको कितने रुपए मिलते हैं तो उसके ऊपर मैंने अलग से जो है सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, वीडियो नहीं देखे तो देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। हम इस वीडियो में स्पेशली बात करेंगे कि मुख्यमंत्री बालक बालिका प्रोत्साहन योजना मैट्रिक पास जो स्कॉलरशिप मिलता है उसके लिए कैसे आपको फॉर्म को भरना है, क्या-क्या गाइडलाइंस को ध्यान में रखते हुए फॉर्म को भरना है, ये हम सारी चीजों को यहाँ पे बताएंगे ताकि आपका पैसा जो है ना इजिली आपके अकाउंट में आ जाए। बहुत सारे लोगों का जो है ना क्या होता है ना गलती कर, हो जाता है, जिसकी वजह से उनके पैसे फंस जाते हैं, आवेदन रिजेक्ट हो जाता है और फिर जो है उनको बहुत जो है समस्या होती है, लास्ट में पैसे आते भी नहीं है। तो ये सारी समस्या का समस्या को सॉल्व करते हुए हम यहाँ पे आपको बताएंगे पिछले साल के जो बच्चे हैं जिन्होंने गलती किया हुआ है, जिनके वजह से पैसा उनका नहीं आया हुआ है, उन सभी गलतियों को भी हम यहाँ बताएंगे कि आपको क्या गलती नहीं करना है फॉर्म भरते समय, समझ रहे ना। तो समझते हैं कि कैसे आपको फॉर्म को भरना है, स्टेप बाय स्टेप एक लाइव फॉर्म फिल करके बताएंगे ताकि आपको फॉर्म फिल करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो। देखिए, आपको फॉर्म भरने के लिए मेधा सॉफ्ट की वेबसाइट पे आना होगा। यहाँ देखेंगे मुख्यमंत्री बालक बालिका 10th पास प्रोत्साहन योजना का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ आप जो है 15 मई 2024 तक फॉर्म को अप्लाई करेंगे। इसका लास्ट डेट भी आ चुका है। अब जैसे इस पे क्लिक करेंगे सीधे ये वाला पेज आपका ओपन हो जाएगा और यहाँ पे बहुत सारी गाइडलाइंस दिया हुआ है। कुछ गाइडलाइंस आपको समझा देता हूँ। देखिए, मान लीजिए आपका मैट्रिक और आधार कार्ड एक जैसा नहीं है, ये विशेष ध्यान दीजिएगा, आगे चलकर आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। ये मैं बोल रहा हूँ, कान खोल के सुन लीजिए। बहुत सारे लोगों का पिछले बार इसी की वजह से पैसे नहीं आए थे। अगर आपका मैट्रिक और आधार एक जैसा नहीं है ना, उसको सुधरवा लीजिए। मैट्रिक तो सुधरेगा नहीं, मैट्रिक का मार्कशीट जो है सुधरेगा नहीं, आपको आधार कार्ड सुधरवाना होगा। तो आप आधार कार्ड को सुधरवा लीजिएगा, मैट्रिक के अकॉर्डिंग सारी जानकारी करवा लीजिएगा। दूसरा काम क्या करना है, आपको ना बैंक खाता को सीड करवा लेना है, अपने जो भी अकाउंट है उससे सीडेड करवा लेना है। मतलब क्या कि आपका अकाउंट जो है ना आपके आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए, ये सीडेड बोलते हैं, जिसको एनपीसीआई लिंक भी बोलते हैं। मतलब क्या कि आप आधार कार्ड से पैसे निकालते हो, वो वाला जो है चीजों को आप करवा लेना होगा। देखिए लिखा हुआ है सभी छात्रों को सूचित किया जाता है, रेड कलर में लिखा हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये चीजें नहीं होगी ना पैसे फंस जाएंगे आपके। सभी छात्रों को सूचित किया जाता है कि जिनका भी आधार बैंक खाता से सीडेड डीबीटी के लिए नहीं है, वह बैंक से तुरंत संपर्क करें, क्योंकि आधार सीडेड और खाता से आधार लिंक अलग चीज है और जिनका भी बैंक अकाउंट आधार के साथ सीडेड नहीं है उनका भुगतान नहीं किया जाएगा। ये मैटर साफ साफ लिख दिया है। तो आपको ये पहला काम करवा लेना है, आपको जो है आधार से सीडेड करवा लेना है ताकि जो है आपके अकाउंट में पैसे आ सके। देखिए आधार सीडेड में होता क्या है ना, आपको यहाँ फॉर्म भरेंगे ना तो कोई आपको अकाउंट नंबर नहीं मांगा जाएगा, आपके आधार से जो अकाउंट लिंक है ना उसी में पैसे आ जाएंगे, उसी को आधार सीडेड बोलते हैं। तो ये सीडेड अलग बात होती है और आधार से बैंक अकाउंट, अब बहुत सारे लोग यहाँ क्या कमेंट करेंगे कि सर मेरा खाता जो है ना आधार से खुला है तो लिंक होगा, ऐसा नहीं होता है। इन्होंने भी देखिए लिखा हुआ है, ये रेड वाला लाइन पढ़ेंगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा। तो ये आपको जरूर करवा लेना है ताकि आपके पैसे आने में कोई भी दिक्कत नहीं है। और सबसे खास बात यह है, जितना पहले फॉर्म भरेंगे उतना पहले पैसा आएगा। शिक्षा विभाग के पास जैसे जैसे जब बजट आता है ना वैसे वैसे ही पैसा भेजते हैं ये लोग। बहुत सारे कैंडिडेट्स का जो है दो का भी पैसा नहीं आया होगा। क्यों नहीं आया क्योंकि लास्ट में फॉर्म भरे होंगे। तो ये भी बहुत ज्यादा डिपेंड करता है, पहले और पहले पाओ की यहाँ पे सेवा लागू होती है, समझ रहे ना। तो ये बात आप समझ गए। ये चीजों को आप जो भी मैंने बताया तीन पॉइंट को ना, ये सही से आप जो है ध्यान में रखते हुए फॉर्म को भरेंगे। अब देखिए बहुत सारे लोग पूछेंगे कि सर किसको किसको पैसा मिलता है, तो मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है, देख रहे हैं ना, किसी को दस हजार, किसी को दस हजार, ऐसे करके जो है ना सबको पैसे मिलते हैं। आठ हजार तक भी यहाँ पे मिलता है द्वितीय श्रेणी से पास जो कैंडिडेट्स होते हैं। तो ये आप देख लीजिएगा, और मैंने अलग से वीडियो उसके लिए बनाया हुआ है। फॉर्म भरने के लिए देखिए मैंने आपको जो लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया, आप क्लिक करके यहाँ पे आएंगे, सारी जानकारी यहाँ पे भी दिया हुआ है। आप जानकारी को पढ़ेंगे किसको मिलता है किसको नहीं मिलता है, और यहाँ अप्लाई लिंक पे क्लिक करेंगे ना, सीधे ये वाला पेज आपका जो है ओपन हो जाएगा और यहीं से आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। अब चलिए आप आपको देखिए यहाँ पे नीचे अप्लाई का ऑप्शन मिलेगा, अप्लाई पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे सबमिट स्टेटस का ऑप्शन है, स्टेटस भी आप देख सकते हैं अप्लाई करने के बाद से यूजर आईडी और फाइनल सबमिट, ये चार स्टेज में करना होगा। चार ही स्टेज आज ही नहीं हो पाएगा, आपको स्टेप बाय स्टेप करना होता है। और अगर आप लिस्ट देखना चाहते हैं तो यहाँ से आप जो है लिस्ट वगैरह भी देखेंगे। यहाँ पे अभी list for student ready for payment status या pending status, list of student pending registration, यहाँ पे आप जाएंगे, पेमेंट समरी रिपोर्ट और भी बहुत सारा आपको लिस्ट है। तो मैं पहले लिस्ट बाद में दिखाऊंगा, पहले आपको अप्लाई करने का प्रोसेस बताता हूँ। बिल्कुल घबराना नहीं है, अगर आपका डॉक्यूमेंट्स रेडी नहीं है ना तो अभी आवेदन ना करिएगा, ध्यान दें। अब यहाँ देखिए आपको इस पे क्लिक करना है अप्लाई ऑनलाइन पे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपका जो इस प्रकार से पेज ओपन होगा। यहाँ पे भी दिखाया गया है कि चार स्टेज में ही आपको फॉर्म भरे जाएंगे। इन सबको डिक्लेयर कर लेना है इस तरह से और कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करते हैं फ्रेंड्स इस प्रकार से देखेंगे आ जाएगा। आपको यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट चूज करना है। ये डिस्ट्रिक्ट उनको चूज करना है मतलब क्या कि आपका कॉलेज कहाँ पे है, जिस भी कॉलेज से आपने पढ़ाई किया हुआ है उस कॉलेज का डिस्ट्रिक्ट क्या है, स्कूल या कॉलेज डिस्ट्रिक्ट नेम। तो यह भी आएगा, थोड़ा सा डिले हो रहा है, समझ रहे ना। फिर रजिस्ट्रेशन नंबर लिखेंगे, फिर नेम ऑफ द स्टूडेंट, फिर डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे यहाँ से, फिर फादर्स नेम, फिर मदर्स नेम, फिर आपको कितना में कितना मार्क्स मिला हुआ है यहाँ पे आपको लिखना है। ऑब्टेंड मार्क, मैट्रिक में कितना मार्क्स मिला है, डिवीजन क्या है, फर्स्ट है कि सेकंड है, इसको से कैटेगरी क्या आपका general, BC, EBC, SC, ST किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं यहाँ पे आपको बताना है। दसवीं क्लास का रोल नंबर लिखना है, मैरिड है यस नो में बता देना है तो नो कर दीजिएगा। यहाँ पे अपना जो है नाम लिखना है और यहाँ पे अपना जेंडर बताना है, मेल फीमेल। फिर आधार नंबर को यहाँ लिखना है, फिर डेट ऑफ बर्थ का यहाँ पे आपको लिखना है जिस तरह से आधार कार्ड पे है। और मैंने आपको बताया ना फ्रेंड्स की आधार कार्ड और मैट्रिक एक जैसा जरूर करवा लीजिएगा, तभी आपका यहाँ पे चीजें होगी, वरना नहीं हो पाएगी, आपका फॉर्म पैसा मिलेगा ही नहीं, रिजेक्ट हो जाएगा फॉर्म आपका। सब एक जैसा होना चाहिए। तो आप यहाँ पे जो है लिखेंगे और वेरीफाई आधार नंबर पे क्लिक करेंगे ना तो डाटा फैच होगा और आधार सर्वर से वेरीफाई होगा और यहाँ ग्रीन हो जाएगा। फिर मोबाइल नंबर लिखना है, वेरीफाई विथ ओटीपी पे क्लिक करेंगे, मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी को वेरीफाई कर लेंगे। दूसरा मोबाइल नंबर यहाँ पे देना है, वेरीफाई विथ ओटीपी पे क्लिक करके उसको भी वेरीफाई कर लेना है। फिर ईमेल आईडी लिखना है, उसको भी यहाँ पे ओटीपी भेज के ओटीपी प्राप्त होगा ईमेल पे, उसको वेरीफाई कर लीजिएगा। तो आप इस तरह से क्या करेंगे, बेसिक स्टेप्स को आपको भरना है और यहाँ पे प्रीव्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना। अभी आ जाएगा थोड़ी देर में, मैं वेट कर लेता हूँ क्योंकि यहाँ पे समय लग सकता है आने में ये चीज। बाकी आप जानकारी को आगे भरिए और यहाँ प्रीव्यू करिए। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पे जो है फॉर्म को फिलअप कर लिया जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया, और यहाँ देखिए इस प्रकार से जो है सारा का सारा जो है ग्रीन हो चुका है। अब यहाँ पे करते हैं प्रीव्यू। और थोड़ा सा क्या है ना कि यहाँ पे जो है ना आपका जो डिस्ट्रिक्ट वाला सेक्शन है वो आने में थोड़ा सा समस्या हो रहा है। और आप जब रजिस्ट्रेशन नंबर डाल रहे हैं ना नाइन थ्री जीरो थ्री सेवन ऐसे करके, तो उसी तरह से जिस तरह से आपके एडमिट कार्ड पे होगा ना रजिस्ट्रेशन नंबर जहां मांग रहा है, तो एडमिट कार्ड पे जो रजिस्ट्रेशन नंबर है उसी अनुसार आप डालिएगा।
तो आपका इजीली आ जाएगा। अगर आप माइनस नहीं भी देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन nine three zero three seven आपका जो है स्कूल कोड होता है, फिर माइनस देकर कुछ कोड होता है, फिर माइनस देकर दो हज़ार तेईस होता है। तो ऐसे ही आपको डालना होगा, तो वैसे आप जो है डालिएगा। चलिए यहाँ करते हैं प्रीव्यू। प्रीव्यू करते हैं फ्रेंड्स, आपका जो यहाँ पे एप्लीकेशन का प्रीव्यू आ जाएगा। आप जानकारी को वेरीफाई करेंगे, हाँ जो भी आपने जानकारी दिया सब चीज सही है नहीं, इसमें कुछ भी गलती है तो आप सुधारिएगा, नहीं तो नीचे आएंगे। नीचे आते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको जो है ना डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है। डॉक्यूमेंट्स में देखेंगे आपको क्या अपलोड करना है, तो यहाँ पे आपको जो है ना पीडीएफ के रूप में जो है अपना जो है मैट्रिक का मार्कशीट या सर्टिफिकेट को आप यहाँ पे अपलोड करेंगे और चार सौ केबी से कम होना चाहिए, पीडीएफ फाइल में होना चाहिए। उसके बाद से आपको जो है ना आधार कार्ड की फोटोकॉपी भी अपलोड करनी है। एक चीज विशेष ध्यान देना, आधार कार्ड जब भी आप अपलोड करें, आधार कार्ड फ्रंट और बैक दोनों होता है, तो दोनों को स्कैन करके एक पेज पे लेकर आना है और उन दोनों को एक साथ पीडीएफ कन्वर्ट करके आपको लगाना है। एक ही पेज पे दोनों आपका पेज दिखना चाहिए आधार कार्ड का। आप खुद देखिए, आधार कार्ड पे फ्रंट पे आपका नाम वगैरह होता है और बैक साइड पे आपका एड्रेस, आपका पिताजी का नाम होता है। तो दोनों को एक पेज पे आप स्कैन करके रख लीजिएगा, फिर उसको पीडीएफ कन्वर्ट करके एक पेज में आपको यहाँ पे जो है लगा देना है आधार कार्ड का। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे कि सर मेरा जो है डॉक्यूमेंट्स आया ही नहीं अभी तक, मार्कशीट या जो सर्टिफिकेट है मैट्रिक का भी आया नहीं। तो मैं कहूंगा फ्रेंड्स आप लोग अभी वेट कर लीजिए, तीन चार दिन बाद जो है आपके स्कूल में जो है ये सारे डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल हो जाएंगे। तभी आप लोग वेट कर लीजिए, हड़बड़ी में फॉर्म नहीं भरना है आपको बिल्कुल, वरना आपके पैसे रिजेक्ट हो सकते हैं। तो आपको जो है ना अभी वेट कर लेना है। हालांकि उन्होंने लिंक तो एक्टिवेट कर दिया अच्छे से, लेकिन जो है अभी डॉक्यूमेंट्स आपके पास नहीं है तो आप लोग वेट कर लीजिए। हो सकता है चार दिन पांच दिन बाद जो है स्कूल में पता करते रहिए, आपके स्कूल में जो है आ, आपका ओरिजिनल मार्कशीट वगैरह आ जाएगा, ठीक है ना। तो ओरिजिनल ही यहाँ पे लगाना है, ओरिजिनल ही मांग रहा है। तो आप चलिए यहाँ पे जो है चूज करके अपलोड करेंगे, अपलोड हो जाएगा। उसके बाद आपको जो है रजिस्टर हेयर का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। रजिस्टर करते हैं फ्रेंड्स, आप देखेंगे आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पे सक्सेसफुली हो जाता है। अब आपको क्या करना है, इसका प्रिंट आउट निकाल के अपने पास रखना है। जी हाँ दोस्तों, इसको प्रिंट आउट कर लीजिएगा। नीचे में आपको प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा, मैं आपको नीचे वाला ऑप्शन दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे नीचे में आप आएंगे तो यहाँ पे आपको प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा, प्रिंट पे क्लिक करके आप जो है प्रिंट आउट निकाल लेंगे। उसके बाद आपको क्लिक है टू कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। कंटिन्यू करते हैं फ्रेंड्स, आप जो है होम पेज पे आ जाते हैं। अब आपको यहाँ पे क्या करना है ना, वेट करना है। कितना दिन वेट करना है, तो दस से पंद्रह दिन वेट करना है। अब देखिए प्रोसेस को समझिए कि अगला प्रोसेस क्या है, नेक्स्ट स्टेज क्या है। तो आपने पहला स्टेप अप्लाई कर दिया, यानी रजिस्ट्रेशन कर दिया। रजिस्ट्रेशन करने के बाद से अब जो डिपार्टमेंट है, बिहार शिक्षा विभाग है, वो आपका डिटेल्स को वेरीफाई करेगा एंड बैंक अकाउंट को वेरीफाई करेगा, आपके आधार कार्ड को वेरीफाई करेगा। जैसे ये दूसरा स्टेप जो है विभाग वेरीफाई कर लेगा, दूसरा स्टेज आपको नहीं करना है, आपने सिर्फ रजिस्ट्रेशन किया, उसके बाद से विभाग आपका दूसरा स्टेप को कंप्लीट करेगा। दूसरा स्टेप जैसे विभाग कंप्लीट कर लेगा, ये दस पंद्रह दिन समय लग सकता है। उस बीच आप जो है गेट एप्लीकेशन स्टेटस पर क्लिक करके आवेदन की स्थिति को चेक करते रहेंगे बीच बीच में। जैसे आपका दूसरा स्टेज कंप्लीट हो जाएगा विभाग के द्वारा, बिहार के शिक्षा विभाग के द्वारा, सीधे तीसरा वाला ऑप्शन आपका होगा। तीसरा वाला में क्या होगा कि अब आपको जो है ना तुरंत एक यूजर आईडी पासवर्ड मिलेगा। दूसरा स्टेप कंप्लीट होते, पहला स्टेप तो आप किए, दूसरा स्टेप शिक्षा विभाग किया, आपके डिटेल्स को वेरीफाई किया, तीसरा स्टेप में शिक्षा विभाग आपको जो है यूजर आईडी पासवर्ड भेजेगा।
यूजर आईडी पासवर्ड जैसे ही भेजेगा आप क्या करेंगे, लॉगिन करके फाइनल सबमिट करेंगे। फाइनल सबमिट जैसे कर देंगे उसके बाद से आपका जो है पेमेंट प्रोसेस में चला जाएगा। तो ये चार स्टेज है। पहला स्टेज आपको करना है और तीसरा स्टेज आपको खुद से करना है, दूसरा और चौथा विभाग करता है। तो सबका स्टेज मैंने आपको बता दिया। अब आपको वेट करना है। इस बीच आप यहाँ पे क्लिक करके जो है आवेदन की स्थिति को जो है क्या करेंगे, चेक करते रहेंगे। तो बाकी का प्रोसेस जैसे जैसे होगा हम आपको आगे भी कंटिन्यू इसके ऊपर वीडियो लाते रहेंगे। वीडियो को फ्रेंड्स आप लास्ट तक देखिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज एक लाइक करिएगा और अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर करिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।